तो आज के टॉपिक में हम देखते हैं Mobile Phone की बैटरी के बारे में। Mobile Phone के बैटरी के बारे में हमें देखना है तो पहले सबसे पहले देखेंगे Mobile Phone में कितने पिन होती है और वो कौन-कौन सी पिनें होती हैं। Mobile Phone ऑन होने के लिए बैटरी में कितना वोल्टेज होना चाहिए, Mobile Battery फुल चार्ज कितने वोल्ट पे होती है, इसके बारे में हम देखेंगे। और अगर बैटरी फुल डिस्चार्ज है तो उसे बूस्ट चार्ज कैसे करना है, ये चीज़ें भी हम आज के टॉपिक पे देखेंगे। तो चलो हम देखते हैं इसे प्रैक्टिकली। तो अभी हम चेक करते हैं बैटरी कैसे चेक करना है, पहले हम देखते हैं। मेरे पास कुछ कंपनी के बैटरीज पड़ी हुई हैं, जैसे सैमसंग की, सोनी की बैटरी पड़ी हुई है, लावा फ़ोन की बैटरी पड़ी हुई है, एलजी एंड नोकिया फ़ोन की। अब ये बैटरी हम कैसे चेक करना है हम वो देखते हैं। बैटरी चेक करने से पहले हम बैटरी में जो पिन कनेक्शंस दिए हुए रहते हैं उनके बारे में हम देख लेते हैं। अभी ये एलजी की बैटरी है, इसमें टोटल चार पिन दी हुई है। आप देख सकते हैं टोटल चार पिन आपको दिखाई दे रही है। अभी हम देखते हैं ये चार पिन कौन-कौन सी होती है। बैटरी कोई भी हो उस पर इंडिकेट किया हुआ होता है, चाहे यहाँ पे किया गया हो या तो यहाँ पे किया गया हो, इंडिकेट किया जाता है कि कौन सा पिन पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव। अभी पॉजिटिव पिन इसमें ये है, पॉजिटिव पिन के हमेशा बाजू में जो पिन होती है वो बी एस आई पिन होती है। इसका फुल फॉर्म होता है बैटरी स्टेटस इंडिकेटर। जो Mobile Phone में बैटरी कितनी चार्ज है जो इंडिकेट करने का काम ये पिन करती है, इसे हम बोलते हैं B S I pin. B S I pin के जस्ट बाजू में एक नेगेटिव कनेक्शन दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके, उसके जस्ट आगे एक जो चौथी पिन है वो है बी टेम, जिसे हम बोलते हैं बैटरी टेम्परेचर। ये हमारे Mobile Phone के चार्जिंग के टाइम पे और बैटरी की टेम्परेचर को कंट्रोल करने का काम करता है। अभी हमने देख लिया ये चार पिन कौन-कौन सी है, इसमें एक पॉजिटिव, B S I pin, negative और बी टेम। ऐसे ही हम दूसरी बैटरी देखते हैं, उसमें भी ये इंडिकेट किया हुआ है कौन सा पिन पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव। इसमें टोटल तीन पिन दिया हुआ है। पहले बैटरी में हमने देखा टोटल चार पिन थी, इसमें से तीन पिन दी हुई है, तो इसमें एक पिन पॉजिटिव, एक नेगेटिव और इसमें बी एस आई पिन और बी टेम का कनेक्शन एक ही है। इसमें एक ही कनेक्शन दोनों का काम करता है। ऐसे ही सब बैटरी हम देख सकते हैं, जैसे ये सैमसंग की बैटरी है, इसमें भी तीन पिन दिया हुआ है और इसमें यहाँ ऊपर के साइड में इंडिकेट किया हुआ है कि कौन सा पिन पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव।
अब इसकी मदद से हम बैटरी चेक कर सकते हैं, पॉजिटिव या नेगेटिव। बैटरी चेक करने के लिए हमें डिजिटल मल्टीमीटर का यूज़ करना होगा। जैसे मेरे हाथ में ये डिजिटल मल्टीमीटर रखा हुआ है, आप देख सकते हो डिजिटल मल्टीमीटर। इसमें एक रोटर दिया हुआ है, रोटर ये अभी ऑफ पे है। ऐसे तो मीटर्स में काफ़ी सारी सेटिंग्स दी हुई है, बट हमें बैटरी चेक करने के लिए हमें डीसी वोल्ट 20 डीसी वोल्ट पे रख के हमें चेक करना है। यहाँ पे एसी वोल्ट चेक करने के लिए सेटिंग्स दी हुई है और यहाँ पे डीसी वोल्ट चेक करने के लिए सेटिंग्स दी हुई है। अभी बैटरी चेक करने के लिए हमें प्रोब की यूज़ प्रोब यूज़ करना होगा। हमारे पास दो प्रोब रहेंगे, दो प्रोब है। इसमें एक प्रोब है रेड प्रोब, दूसरा ब्लैक प्रोब। अभी रेड प्रोब को हम मल्टीमीटर के V ohms volt ohms ampere की सेटिंग्स पे हमें ये कनेक्ट करना है। ये हमने रेड प्रोब को वोल्ट एम्पियर की सेटिंग्स पे कनेक्ट किया और ब्लैक प्रोब को हम ग्राउंड पे, कॉम ग्राउंड की सेटिंग्स पे हमें कनेक्ट करना है। ये हमने दोनों कनेक्ट कर लिया है। अभी बैटरी चेक करने के लिए हमें रोटर को 20 वोल्ट डीसी, क्योंकि बैटरी में डीसी करंट पाया जाता है इसलिए हमें 20 वोल्ट डीसी करंट पे हमें सेट करना है। अब डिस्प्ले पे आपको 00 वोल्ट इंडिकेट होगा। अभी हमें वोल्ट चेक करना है तो हम सबसे पहले एक बैटरी लेते हैं। अभी ये सोनी की बैटरी है। अभी यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्शंस दिखाई दे रहे हैं आपको। पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे इंडिकेट किया हुआ है। अभी हमें पॉजिटिव पे रेड प्रोब और नेगेटिव पे ब्लैक प्रोब को कनेक्ट करना है। आप डिस्प्ले में देख सकते हैं कि कितनी रीडिंग्स आ रही है। डिस्प्ले में टोटल 3.89 रीडिंग्स दिखाई दे रही है, 3.89। अब इसका क्या मतलब है? डिस्प्ले जो रीडिंग्स दिखा रही है 3.89, हम कोई भी बैटरी देखेंगे तो उस पर बैटरी पे लिखा हुआ होता है 3.7 वोल्ट। Mobile phone ऑन होने के लिए मिनिमम 3.7 वोल्ट की ज़रूरत होती है। Mobile phone ऑन होने के लिए हमें 3.7 वोल्ट के ऊपर अगर बैटरी चार्ज हो तो Mobile phone हमारा ऑन होता है। Mobile phone की बैटरी अगर फुल चार्ज होगी तो हमारे डिस्प्ले पे 4.20 वोल्ट इंडिकेट होता है। इसका मतलब Mobile phone ऑन होने के लिए मिनिमम 3.70 वोल्ट की ज़रूरत है, बैटरी फुल चार्ज 4.20 वोल्ट पे होता है। ऐसे ही हम दूसरी कोई बैटरी चेक करते हैं।
इस बैटरी में 3.89 वोल्ट बैटरी चार्ज थी, इसका मतलब ये Mobile Phone ऑन कर सकता है। अभी इसमें पिन पॉजिटिव पिन पहला, लास्ट वाला नेगेटिव पिन, इसलिए हम पॉजिटिव पे रेड प्रोब लगाएंगे, नेगेटिव पे ब्लैक प्रोब लगाएंगे। अभी हम देख सकते हैं डिस्प्ले पे 2.80 वोल्ट दिखाई दे रहा है, 2.80 वोल्ट। इसका मतलब ये Mobile Phone को ऑन नहीं कर सकती बैटरी। तो ये बैटरी को हमें चार्ज करना होगा, इसको चार्जिंग की ज़रूरत होगी। इसको चार्ज करने के लिए हमें बूस्ट चार्जर भी यूज़ कर सकते हैं, ये नॉर्मल चार्जर से भी चार्ज हो सकता है। अभी हम और दूसरी बैटरी देखते हैं। ये नोकिया फ़ोन की बैटरी है, इस पर भी इंडिकेट किया हुआ है कौन सी पिन पॉजिटिव है कौन सी नेगेटिव। हमेशा पॉजिटिव पे रेड प्रोब, नेगेटिव पे ब्लैक प्रोब। अभी ये डिस्प्ले पे 3.49 वोल्ट इंडिकेट कर रहा है। Mobile Phone पहले ऑन होने के लिए मैंने पहले ही बता दिया है 3.70 वोल्ट होना ज़रूरी है। अभी ये सब बैटरी, इसमें से कुछ बैटरी हमने देखा जो 3.70 वोल्ट से कम थी। अब ऐसे कंडीशंस में हमें जो Mobile Phone ऑन करना है उसके लिए हमें 3.70 वोल्ट चाहिए, इसलिए हम इसके लिए बैटरी बूस्टर, ये मेरे हाथ में बैटरी बूस्टर है। बैटरी बूस्टर की मदद से हम बैटरी को चार्ज कर सकते हैं, लेकिन ये हमें रेगुलरली बैटरी को चार्ज से नहीं किया जाता क्योंकि बैटरी ख़राब भी हो सकती है इससे। और ये आप ज़रूर याद रखें, बैटरी बूस्टर से आप 7 सेकंड के ऊपर बैटरी को चार्ज ना करें। अभी हम इस पर जब चार्ज करेंगे तो इस पर दो प्रोब दिया हुआ है, रेड प्रोब और ब्लैक प्रोब। रेड प्रोब को हमें पॉजिटिव पे कनेक्ट, पॉजिटिव कनेक्शन पे रखना है और ब्लैक प्रोब को नेगेटिव कनेक्शन पे। अभी आप यहाँ पे एक लाइट आपको दिखाई दे रही है, ये जो डिस्प्ले, ये जो आपको एक लाइट शो हो गई, इंडिकेट होगी। जब ये लाइट डीम हो तो इसका मतलब ये बैटरी चार्ज हो रही है। इसे हमें कंटिन्यू चार्ज नहीं करना है, इसलिए हम इसे चार्ज करते जाएंगे, उसे कनेक्ट करना है और निकालना है, कनेक्ट करना है, निकालना है। इससे क्या होगा, हमारी बैटरी ख़राब नहीं होगी, यानी फूगेगी नहीं। इसकी मदद से हम बैटरी चार्ज कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, हम वोल्ट चेक करते हैं बैटरी की, उस टाइम पे मीटर में ज़ीरो ज़ीरो वोल्ट इंडिकेट होता है, यानी कोई रीडिंग्स नहीं दिखाती। उस टाइम पे क्या होता है, काफ़ी दिनों से Mobile Phone रखे रखे रहने से, काफ़ी काफ़ी दिनों से Mobile Phone रखे रहने से हमारी बैटरी फुल ड्रेन हो चुकी रहती है, यानी फुल डिस्चार्ज हो चुकी रहती है। उस टाइम पे हमारे नॉर्मल चार्जर से Mobile Phone ऑन नहीं हो पाता, बैटरी चार्ज नहीं हो पाती, इसलिए हमें बैटरी को बूस्ट चार्ज करके चालू करना होता है। तो आज के टॉपिक में बस इतना ही। अभी हम नेक्स्ट टॉपिक में स्पीकर, रिंगर, ये सब चीज़ें हम आगे देखेंगे।